Okay, hello, hi everyone, good morning, good morning. आज है एट्थ ऑफ अप्रैल और आज हम लोग करने वाले हैं एक्चुअली बहुत सारे क्वेश्चंस, तो आप लोग क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से देखिएगा। आज एक्चुअली uh, जब करंट अफेयर्स ख़त्म हो जाता है, आज मतलब ख़त्म हो जाता है बोलने का मतलब है कि आधे घंटे हम लोग करंट अफेयर्स करेंगे और आधे घंटे कुछ हिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उसको भी डिस्कस कर लेंगे। और मेरा बाल एकदम मेरे को ठीक नहीं लग रहा है तो इसको थोड़ा ठीक कर लेते हैं, है ना। तो the thought is change is hard. अगर आपके लाइफ में कुछ चेंज होने वाला है तो हो सकता है कि शुरू शुरू में आपको लगेगा कि अब जीना इम्पॉसिबल है, चेंज हो गया है, टफ है, और बीच में ये थोड़ा और बुरा भी हो सकता है, मेसी यानी कि गंदा दिखेगा, बुरा लगेगा। लेकिन अगर आप उस चेंज से, कुछ भी चेंज हो सकता है, जैसे शुरू में तुम सिर्फ चार घंटे पढ़ते हो, फिर तुम धीरे धीरे सोचते हो कि अब हम दस घंटे पढ़ेंगे, है ना। तो इस तरह के थोड़े बहुत चेंज हो सकते हैं लाइफ में। लेकिन जब तुम सक्सेसफुल हो जाओगे उस चीज़ में, जब वो चीज़ होने लगेगा, सुबह उठने का आदत, दस घंटे पढ़ने का आदत, फिजिकल एक्सरसाइज करने का आदत, या कोई भी चेंज, कोई सिटी से मूव भी कर रहा है, तो फिर बाद में वो बहुत अच्छा हो जाएगा। और एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं क्लास होगी कि नहीं, बिल्कुल क्लास होगी, क्यों नहीं होगी, ठीक है। So good morning, good morning everyone. So let's start the session. उसके पहले आपको पता है कि कोई भी टेस्ट सीरीज पे आपको Y three three two S code लगाने पे वो सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिलेगा। अड्डा प्रीमियम लीग चल रहा है, हर महापैक और लाइव क्लासेस पे सेवेंटी सेवन परसेंट का ऑफर Y three three two code लगाने पर। और अब अटैक शुरू हो गया है, आपको पता है कि CAPF का एक्सक्लूसिव बैच शुरू हो गया है जो कि सिर्फ टू थाउजेंड सिक्सटी नाइन रुपीज़ का है। अगर आप कोड Y three three two use करते हैं, एक काफ़ी बड़ा portion I am teaching even how to write the essays. GS में एसे कैसे लिखना है वो भी मैं पढ़ा रही हूँ, तो अटैक को आप जल्दी से इसमें एनरोल हो जाएं। एफ कैट का बैच ऑलरेडी है हमारे पास, ये शुरू हो चुका है, चार अप्रैल से शुरू हुआ है ये, ठीक है। तो अभी भी टाइम लेट नहीं हुआ है, आज आठ तारीख है, आप इसमें भी इनरोल हो सकते हैं जल्द से जल्द। और सी I S F का बैचेस है, डिफेंस का महापैक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एस एस बी का बैच है, C D S O T A का बैचेस तो है ही, नेक्स्ट C D S O T A भी आएगा। और डिफेंस के महापैक में आपको सब कुछ एक जगह मिल जाएगा। बस ये एस एस बी का पैक जो है वो आपको अलग से लेना पड़ेगा, सबका कोड कॉमन है वाई थ्री थ्री टू, ठीक है, वाई तीन सौ बत्तीस कोड है। उसी तरह से सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स का महापैक, और ये एम पी सब में मैं अभी पढ़ा रही हूँ, ठीक है। तो आप इसको जल्दी से एनरोल हो जाएं। एस एस सी जे ई जो आपका आने वाला है उसमें टोटल टोटल जीएस का portion I am teaching history, geography, polity, economics, environment और करंट अफेयर्स। सो आप लोग जल्दी से इसमें एनरोल हो जाएं और बहुत अच्छे से पढ़ाई शुरू करें, बहुत बढ़िया। So let's start the session.
हाँ, अब आप देख सकते हैं कि कौन सा कोड लगाने पे फ्री मिल रहा, मिल जाएगा। वो कल तक था मैकफेस्ट का, अब वाई तीन सौ बत्तीस पे सबसे ज़्यादा डिस्काउंट। क्वेश्चन रीड करने का टाइम दिया करो, क्वेश्चन रीड नहीं करेंगे सही से तो बता कैसे पाएंगे। सही बात है, टाइम मिलेगा बिल्कुल। CAPF का टाइम है आपका, मतलब हर टीचर का अलग है। मैंने अपना टाइम दिया है कैसे ग्यारह से बारह, है ना, ग्यारह बजे से बारह बजे तक मेरा टाइम होता है, दोपहर में, दिन में, सुबह में, जो भी बोलो, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, एमपी सब इंजीनियर में एमपी के भरेंगे? नहीं नहीं नहीं, बाहर वाले भी भरेंगे और सीट बढ़ गया है बहुत ज़्यादा, ठीक। तो World Health Day, World Health Day is celebrated every year on which day? किस दिन आपका वर्ल्ड हेल्थ डे होता है? सात अप्रैल को सेलिब्रेट होता है, क्योंकि 1948 में इसी दिन आपका डब्ल्यू एच ओ ये स्टैब्लिश हुआ था। थीम है आवर प्लैनेट आवर हेल्थ। और गाइस देखो, आज हम लोग पहले पंद्रह क्वेश्चन रोज के करंट अफेयर्स के करेंगे और उसके बाद धीरे धीरे हम लोग पुराने करंट अफेयर्स को भी कवर करेंगे। हिस्ट्री और ज्योग्राफी भी कवर करना है आज। History, International Day of Reflection on the 1994 genocide, नरसंहार, ठीक है, जब लोगों को, बहुत सारे लोगों को मार दिया जाता है, तो ये भी आपका देखिए सात अप्रैल के दिन ही हुआ था और ये रवांडा में हुआ था। तुस्ती एक जगह है, न्यूज में है, तो against the Tutsi in Rwanda जगह भी है और एक ट्राइब भी है तुस्ती रवांडा, यहाँ पे बहुत बड़ा जेनोसाइड हुआ था, इसी को भी, इसको भी कमेमोरेट किया जाता है सात अप्रैल को। Chief minister has launch Udyam Kranti Yojana. कहाँ के चीफ मिनिस्टर ने, इसका ना वो मंगवाना पड़ेगा चेंजर, कितने सारे स्लाइड्स हम इधर करेंगे, ठीक है। तो कहाँ के चीफ मिनिस्टर ने उद्यम, देखिए ये आ गया, बोला मैंने और ये आ गया, कुछ और मांग लेते तो वो भी आ जाता अभी। हाँ, तो ये है मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने शुरू किया है उद्यम क्रांति योजना। कहाँ के? मध्य प्रदेश के सीएम ने, शिवराज सिंह चौहान ने शुरू किया है। हाँ, और ये किस लिए? ताकि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, लोग खुद भी रोजगार अपने आप में क्रिएट कर सके, इसी चीज के लिए है। फिर अभी री इलेक्ट हो गए हैं प्रेसिडेंट, इनका नाम है अलेक्जेंडर वुसिक। अलेक्जेंडर वुसिक कहाँ के प्रेसिडेंट री इलेक्ट हुए हैं, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। गाइस बहुत सारे क्वेश्चंस है, थोड़ा और आप लोग स्पीड बढ़ाइए। बहुत बढ़िया, मैक रवि, मिस्टर बत्रा, दलजीत, अरविंद, सौरभ, विक्रांत, BYC, कुलदीप, रोज वाले स्टूडेंट्स हैं, नए स्टूडेंट्स भी हैं, आप सभी का स्वागत है क्लास में। एक्सेलेंट। तो ये सर्बिया के प्रेसिडेंट बन गए हैं अलेक्जेंडर वुसिक, अलेक्जेंडर वुसिक। और ये वुसिक सर्बियन प्रोग्रेसिव पार्टी है, इनका पार्टी, इनका नाम है, ठीक है। चले, मुरली एम नटराजन रीअपॉइंट हुए हैं एमडी और सीईओ, तो एमडी भी हैं और सीईओ भी हैं। किस बैंक के? डीसीबी बैंक के, आर आरएलबी बैंक के, आईडीबीआई के या सीएसबी बैंक के? हाँ बिल्कुल, ट्रिगो जो है वो न्यू है। आपका भी स्वागत है क्लास में। शेयर करिए, लाइक करिए सेशन को। Very good mister Batra, same here. तो डीसीबी बैंक, डीसीबी बैंक के एमडी और सीईओ बन गए हैं। आरबीआई ने अप्रूव किया है मुरली एम नटराजन को कि ये एमडी और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन जाएंगे डीसीबी बैंक के। नेक्स्ट, संभव, संभव जो है आपको बताना है किस बैंक का एक डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है, किस बैंक द्वारा? Sambhav. Excellent excellent, I am getting all the answers. हाँ, तो ये फेडरल बैंक है, येस बैंक है, एचडीएफसी है या यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है? ये बैंक है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और ये एक सुपर ऐप है जिसका नाम है यूनी एनएक्सटी और ये 6 अप्रैल को लॉन्च किया गया है। और बेसिकली अगर आपको कोई भी पैसा लेना है तो ये पूरी तरह से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा। अब ये संभव है, इसीलिए इसका नाम भी संभव है। अच्छा, वैसे एक हम क्वेश्चन पूछेंगे बिहार का, ठीक है? तो वहाँ पे क्या है कि पानी के मैनेजमेंट के लिए, वाटर मैनेजमेंट के लिए एक ऐप शुरू किया गया है। क्या आप बता सकते हैं कि वाटर मैनेजमेंट के लिए बिहार में जो ऐप शुरू किया गया है उसका नाम क्या है? हाँ ठीक है, फिर आप नेक्स्ट तब तक बताएं कि कौन से एडिशन का हो रहा है एक्सरसाइज इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में। तो ये एडिशन है ninth edition, ninth edition joint special force का एक्सरसाइज हो रहा है बा, बाकलो हिमाचल प्रदेश में। नहीं, बिहार में जो ऐप है उसका नाम है दृष्टि। दृष्टि ऐप से शुरू हुआ है वाटर मेंटेनेंस के लिए, ठीक है। चले नेक्स्ट, पर्यावरण मंत्रालय ने प्लास्टिक अपशिष्ट, ठीक है, प्रबंधन, बेसिकली इनका मैनेजमेंट होगा, के लिए एक शुभांकर और विभिन्न पहल जारी की है। शुभांकर का नाम क्या है? तो ये जो शुभांकर है इसका नाम क्या है ये आपको बताना है। हाँ, दृष्टि ऐप है, वेरी गुड। और अगर हम बिहार से एक और सवाल पूछें कि सेंसस के अकॉर्डिंग बिहार का जो अर्बनाइजेशन का रेट था, यानी कितने लोग शहर में रहते हैं, तो ये 11.3% था। लेकिन अभी ministry of health and family welfare के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कितने परसेंट लोग बिहार के ये रहते हैं अर्बनाइज, मतलब अर्बन में, शहरों में? ये उनके लिए है जो बिहार के हैं, और अगर बिहार का कोई एग्जाम आसपास है तो उनके लिए ये सवाल है।
इसका पीडीएफ मिल जाएगा बिल्कुल आपको, कमेंट कमेंट सेक्शन में पिन हो जाता है पीडीएफ, नहीं तो आपको आपके वेब इस पे मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये जो शुभांकर, इसका नाम है प्रकृति, प्रकृति मैस्कॉट है और ये हम लोगों में कुछ अच्छा बदलाव करने के लिए ये मैस्कॉट को यूज किया गया है। हाँ, तो अब आप लोग आंसर नहीं बता रहे, तो बिहार में 15.3% लोग जो हैं वो रहते हैं आपके कहाँ पे, शहरों में। अगर हम ये पूछे कि इंडिया का बेस्ट एयरपोर्ट कौन है, वर्ल्ड टॉप 200 एयरपोर्ट में इंडिया का बेस्ट एयरपोर्ट कौन है, तो आप लोग क्या बताएंगे? ठीक है, और रिसेंट का पता नहीं, ठीक है। कोविड वेरिएंट, ये तो हम बताए थे ना, को ये कोविड वेरिएंट एक्सी का पहला केस इंडिया में कहाँ आया है? ये मुंबई में आया है, ठीक है। First case of Covid variant Mumbai. वैसे ये सब सुन के हम आज एक न्यूज़ सुने थे, उसमें स्लीप के बारे में बता रहा था। बहुत लोग सोचते हैं कि जो लोग ज़्यादा सोते हैं वो आलसी होते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि जापान में लोग ज़्यादा दिन तक इसीलिए जीवित रहते हैं क्योंकि वो लोग आम लोगों के हिसाब से ज़्यादा सोते हैं। और कुछ लोग जो हैं उनका ये रूल है कि उनको दिन में एक घंटा ज़रूर सोना है। कनाडा में बहुत लोग ज़िंदा इसलिए ज़्यादा दिन तक रहते हैं क्योंकि वो सब्ज़ी और फल ज़्यादा खाते हैं। और को और कोरिया में, साउथ कोरिया में आप जानते हैं कि वो डेवलप में एक डेवलपमेंट का अगर लिस्ट बनेगा तो साउथ कोरिया भी एक बहुत ही डेवलप्ड कंट्री है। साउथ कोरिया में लोग ज़्यादा डेवलप्ड इसीलिए हैं क्योंकि वो कम सोते और बहुत मेहनत करते हैं। लेकिन अब ये उनके लिए जी का जंजाल बन गया है क्योंकि उनके अंदर ये चीज़ आ गया है रिवॉल्यूशन, और अब उनका जो नेक्स्ट जनरेशन है वो भी कम सोता है। इस कारण से उनको बहुत सारी बीमारियाँ हो रही हैं और उनका जीने का जो रेट है वो भी कम है। तो ऐसा नहीं है कि लोग जो ज़्यादा सोते हैं वो आलसी होते हैं, लेकिन ये नहीं कि पूरे दिन सो, पर आठ घंटे की नींद पूरी करना भी ज़रूरी है दिमाग का सही तरीके से चलने के लिए, ठीक। अब आप बताएंगे कि कौन सा country will get weaponised drone. हाँ ठीक है, नहीं आठ घंटा सोना मस्ट है। तो देखिए ये जो है पहले यूके था लेकिन अब जर्मनी को भी मिल जाएगा। और रशिया के रशिया जो है प्रोवोक किए हैं इन्वेजन इन यूक्रेन, जिसके कारण यूरोपियन नेशन यूके के बाद अब जर्मनी भी कोशिश कर रहा है कि अब इन लोगों को भी वेपनाइज्ड ड्रोन मिल सके। नेक्स्ट नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि कावल उथवी, कावल उथवी ये एक ऐप है पुलिस असिस्टेंस लेने के लिए, तो किस स्टेट का है ये?
मतलब अब ये रिपोर्ट आया है तो इसके अकॉर्डिंग हम बोल रहे हैं, तुम लोग मजाक ही उड़ा लो। एक एक और चीज़ था जिसके कारण लोग ज़्यादा जिंदा रह सकते हैं, एक्सक्यूज मी सॉरी, हाँ, तो उस रिपोर्ट में कहा गया कि कनाडा के लोग ज़्यादा साल इसीलिए जीते हैं क्योंकि वो अपनी बातों को बहुत अच्छे से अपने सोसाइटी के लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। मान लीजिए कि अगर आपके लाइफ में कोई प्रॉब्लम है तो अगर आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाता है या ऐसे सपोर्टिव लोग मिल जाते हैं जिनसे आप अपनी बातों को शेयर कर सकें, तो वो भी एक कारण होता है कि आपको आप ज़्यादा दिन तक जी सकते हैं और एक खुशहाल ज़िंदगी जी सकते हैं। बेसिकली लाइफ तो सबका शॉर्ट ही होता है, लेकिन खुश रहने के लिए अगर आप चीज़ों को ज़्यादा शेयर करें, अपनी नींद पूरी करें, हेल्थ पर ध्यान दें, सब्ज़ी और फल खाएं, तो ये सब चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छी हेल्दी लाइफ देगी। अब गवर्नमेंट भी इस पर बहुत फोकस कर रहा है। हम ये सब इसीलिए बता रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि अगर आप इंटरव्यू तक जाते हैं तो हेल्थ को लेकर आपसे चीज़ें पूछी जाएंगी। हाँ, तो तमिलनाडु, तमिलनाडु एम के स्टालिन, देखिए हमको भी ना एक रीज़न देना पड़ा आपको क्यों हम बता रहे हैं, वरना आप लोग बोलेंगे मैम मत बताइए, सो फालतू टॉपिक है हेल्थ। तो see now what is the seriousness, हमारे कंट्री में तो काफ़ी कम सीरियसनेस है हेल्थ को लेकर। ठीक, मिल जाए गवर्नमेंट मेडिकल एक्सपेंस पर सौ साल, वही तो मेडिकल एक्सपेंस पे क्यों जीना है तुमको? तुमको क्या लगता है कि सरकारी नौकरी मिल जाएगा, मान लो कोई भी नौकरी मिल जाता है तुमको, सैलरी मिल जाएगी, पेंशन मिल जाएगा, गवर्नमेंट एक्सपेंस मिल जाएगा, लेकिन आजकल का आप लोग भी एकदम नालायक ही बच्चे हैं, आप लोग के बच्चे और नालायक हो सकते हैं, और आप लोग को अगर ज़रूरत पड़े तो आपका साथ दे ना दे कोई ठीक नहीं है फ्यूचर का। तो अपने आप को हेल्दी रखें ना, जितने दिन जीवित है उतने दिन हेल्दी रखें, किसी के भरोसे क्यों करेंगे। खैर ये सब लंबा डिस्कशन है। अच्छा, मेरे मैराथन से सोनू सागर कह रहे सारे क्वेश्चन मैच किए हैं। देखिए ये ये सोनू सागर ये आपका लक है क्योंकि बहुत सारे शिफ्ट्स हुए हैं, उसमें से कुछ शिफ्ट्स में क्वेश्चन आए हैं, कुछ में नहीं भी आए हैं, तो दैट इज़ योर लक. और बहुत अच्छा लगा कि अगर आप ये कह रहे हैं, थैंक यू. चलें, तो Asian Development Bank has projected India's GDP कितना परसेंट रहेगा? 7.5% रहेगा। अब ये लोग खुद ही कंफ्यूज रहते हैं, खैर, लेकिन अभी बोल रहे हैं 7.5% रहेगा। हाँ, निकलता ही फ़ोन चलाना बच्चा लगने, वही तो हम कह रहे हैं, आजकल के बच्चे को तो पढ़ाना ही, मतलब बताना ही बेकार है कि फ़ोन कैसे यूज़ होगा, वो तुम्ही को पढ़ा देगा। खैर आपको पता ही नहीं इसमें और भी सिस्टम है। ठीक, मिलिट्री हॉस्पिटल में एक बार भर्ती हो जाओ, आराम से लाइफ कटेगी। अच्छा, ऐसा थॉट प्रोसेस है हमारे देश के नए यूथ का कि मिलिट्री हॉस्पिटल में जीवन जीना है, ऐसे सोच रहे हो तुम लोग।
अच्छा, रिकॉर्डेड देख लेते हैं अगर लाइव छूट जाता है क्लास। बहुत अच्छे सोनू सागर जी, थैंक यू। हाँ, ये तो आपका कंसिस्टेंसी है जो कि तब आपको याद है चीज़ें, बढ़िया। तो आज भी हम लोग पुराने करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे, बस पंद्रह क्वेश्चंस हैं नए के, तो ये डिस्कस कर लेते हैं जल्दी जल्दी। Which country has acquired Poly for 1.7 billion US dollar? तो ये बेसिकली ये पूछा जा रहा है कि इतना हाइब्रिड वर्क सिस्टम के लिए ये आपका एचपी कंपनी है, ठीक है। एचपी कंपनी जो है हाइब्रिड वर्क सिस्टम बना रहा है। अब तो प्राइवेट कंपनी भी अपने एम्प्लॉय के हेल्थ को लेकर काफ़ी ज़्यादा अब जागरूक होने लगा है। Tata power solar, Tata power solar ने कमीशन किया है 160 मेगावाट प्रोजेक्ट। अब आप बताइए कि कहाँ पे हुआ है ये? तो ये राजस्थान है, ठीक है, राजस्थान में इसको डाला गया है। Tata power solar has commissioned, solar का सिस्टम जो भी है तो आप देख लीजिए यहाँ पे jet star at jet star in, अब जगह होगा तो हमको नहीं पता, हम गलत प्रोनाउंस भी कर रहे हैं शायद, तो ये राजस्थान है, ठीक है, मारो Rajasthan. Hockey India senior men national championship 2022 kicked off in, कहाँ पे शुरू हुआ है? क्या ये कानपुर है, क्या ये लखनऊ है, भोपाल है या जयपुर है? कहाँ ये स्टार्ट हुआ है? Hockey India senior men national championship. Yes guys, तो ये कहाँ शुरू हुआ है? भोपाल में शुरू हुआ है, है ना, भोपाल में शुरू हुआ है आपका ये मैच। अब हम लोग पुराने करंट अफेयर्स को थोड़ा बहुत और डिस्कस कर लें, क्योंकि अभी कुछ एग्जाम्स है बच्चों के, दस तारीख को CDS का एग्जाम है, एनडीए का एग्जाम है, और हम आप लोग से ज़्यादा हम टेंशन में, बिलीव मानिए। तो हम लोग पुराने करंट अफेयर्स को रिवाइज कर लेते हैं और ये भगवान से दुआ करते हैं कि हम लोग जो भी पढ़ रहे हैं मेहनत करेंगे, पढ़ेंगे, लेकिन बस जो पढ़ रहे हैं वहाँ से क्वेश्चन आए, ये नहीं कि एग्जाम अच्छा जाए। मेहनत तुम करो और ये सोचो कि जो पढ़ रहे हो वहाँ से क्वेश्चन आए, ठीक है। चले, तो कौन से टीम ने जीता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 का ट्रॉफी? ये ऑस्ट्रेलिया है। फिर आप बताएंगे कि दुनिया में नॉन प्रॉफिट सिटी कौन, first non profit city will be launch in which which country? ठीक, हाँ, तो ये सऊदी अरेबिया है, ठीक है, यानी कि ये नॉन प्रॉफिट सिटी शुरू हुआ है यहाँ पे। अब आप बताएं कि स्कॉच गोल्ड अवार्ड कौन से states school and higher education department को, किस राज्य के स्कूल को स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेस्ट बंगाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केसरे हिंद ये एक तितली है, ठीक है, हम बोलने वाले थे तितली जल की रानी है, जल में जाएगी तो फिर क्या ही हो जाएगा उसका। खैर, तो ये कहाँ का तितली है? ये तितली है अरुणाचल प्रदेश का। अगला सवाल है कि which state government is launching पहला एम्बुलेंस फॉर गाय, काउस के लिए पहला एम्बुलेंस। हमको एम्बुलेंस के आवाज से बहुत डर लगता है, ठीक है। ये है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के यहाँ अब नया एम्बुलेंस शुरू हो रहा है। लेजेंड लीग क्रिकेट, ठीक है, legend league cricket, who has been roped in as the commissioner of legend league cricket, ये जल्दी से बताएंगे आप लोग कमेंट सेक्शन में। थोड़ा सा सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अभी कहाँ लाइक किए आप लोग, लाइक करना ज़रूरी है ना, फिर हमको कैसे पता चलेगा कि सेशन पसंद आ रहा है? हम तो ये सोचेंगे कि नहीं अच्छा आ रहा है, बदल देते हैं, कुछ चेंज करते हैं, ठीक है। तो ये रवि शास्त्री हैं, रवि शास्त्री जी। अगला सवाल है कि which state government has signed MOU and Rocky Mountain Institute for boosting EV adoption, यानी कि ईवी का मतलब समझो आराम से पहले, ठीक है। तो बेसिकली बोल रहे हैं कि जो इलेक्शन होता है उसमें मतलब ईवी मशीन जो रहता है ना, इलेक्शन वाला मशीन, तो एमओयू और रॉकी माउंटेन, फोटो भी दिखाए थे कि उद्धव ठाकरे का बेटा आदित्य ठाकरे गया था, है ना, महाराष्ट्र के थे ये, और अमेरिका की कंपनी थी रॉकी माउंटेन, और ये दोनों ग्लासगो गए थे उस समय ब्रिटेन में, तो साइन किए थे, याद आया कुछ? वैसा ही है। फिर देखिए India's first food security museum, है ना, तुक्का लगा रहे हैं लेकिन सब सही बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। भारत का पहला म्यूजियम, फूड सिक्योरिटी म्यूजियम किस स्टेट में बना है, ये आप बताएं कमेंट सेक्शन में। देखिए आप लोग बोलते हैं कि मैम वन लाइनर बता रहे हैं, हमको भी कभी कभी लगता है कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं, लेकिन अगर आपका वन लाइनर क्लियर होगा तो आप स्टेटमेंट बेस्ड भी बना पाएंगे, ठीक है। फिर हाँ, तो इसका आंसर हो गया तमिलनाडु, ये तो सबको पता ही है। भारत का पहला फिशरी बिजनेस इंक्यूबेटर कहाँ बना है? बेसिकली जो मछली जल की रानी है उसको इंक्यूबेटर्स में रखा जाएगा। ये कहाँ पे है? ये है गुरुग्राम में, fishery fishery business incubator Gurugram में, ठीक है। इंडियाज फर्स्ट ग्रास कंजर्वेटरी, यानी कि घास को भी कंजर्वेशन दिया जाएगा, ठीक, बचा के रखा जाएगा। कहाँ पे? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में जो जगहें हैं उनको बचा के रखा जाएगा। फिर आप कश्मीर में गुलमर्ग सुने होंगे, तो सॉफ्ट घास को ही मर्ग कहते हैं, जब बर्फ पिघल जाता है तो गुलमर्ग कहलाता है। और आप लोग सेशन को इसी तरह से लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। हम देख रहे हैं आधे बच्चे लाइक किए हैं और आधे बच्चे भूल गए।
क्या बात है। Recently who has been appointed as a chairman of ICC Men's Cricket Committee? ICC Men's Cricket Committee, तो ये बन गए हैं सौरव गांगुली, इनको याद रखिएगा। सौरव गांगुली है ना, जय शाह थोड़ी है, जय शाह तो थे। नेक्स्ट, कंफ्यूज कर रहे हैं आप लोग। रिसेंटली एक बच्चा सौरव गांगुली बोला है उपासना, बाकी सब जय शाह बोल रहे हैं। नहीं, अब और भी लोग बता रहे हैं, ठीक है। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे राजीव शुक्ला, तुम तो अलग ही बता रहे हो शायद आप। रिसेंटली बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ये ब्रो कहते हैं इसको, ठीक है, ने गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है फॉर कंस्ट्रक्टिंग। कहाँ पे ये सबसे ऊंचा रोड बना चुके हैं? लद्दाख में 19,000 फीट के अकॉर्डिंग, मतलब अप्रॉक्स है 29,000 माउंट एवरेस्ट है और 19,000 की ऊंचाई पर इन्होंने बना दिया है ये रोड। सिटमेक्स, सिटमेक्स एक्सरसाइज जो है वो इंडिया और सिंगापुर का एक्सरसाइज है। ये बेसिकली ट्राइलेटरल है, ठीक है। कहाँ पे शुरू हुआ है? जहां है हुआ है वही इसका थर्ड हो जाएगा। हाँ, तो ये देखिए थाईलैंड है, ठीक है, एस से सिंगापुर, आई से इंडिया, टी से थाईलैंड, ये हो गया आपका trilateral. Next question, next question है मुंह बंद रखो, मुंह बंद रखो कैंपेन शुरू हुआ है। तो ये फ्रॉड जो करते हैं उनके लिए अवेयरनेस के लिए है, लोगों के अंदर अवेयरनेस जागने जगाने के लिए है। ये आपका कहाँ पे है? HDFC। मुंह बंद रखो कैंपेन जो है ये HDFC का कैंपेन है। हाँ ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि United Nation as a resident coordinator, तो देखिए अब यूनाइटेड नेशन में रेसिडेंट कोऑर्डिनेटर जो वहां लोग रहेंगे उनके कोऑर्डिनेशन के लिए किनको नियुक्त किया गया है? हाँ तुम मुंह बंद रखो। शोम्बी शार्प, शोम्बी शार्प याद रखेंगे नाम, ये बन गए resident coordinator in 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 United Nation. तो ये इन इंडिया, बेसिकली भारत में यूनाइटेड नेशन के रेसिडेंट कोऑर्डिनेटर है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि top top the list of richest country, सबसे अमीर कंट्री देश दुनिया में कौन है? सबसे अमीर देश दुनिया में कौन है? ठीक है, तो ये है चाइना। चाइना में सबसे ज्यादा अमीर लोग भी है, नंबर, ठीक है, हो सकता है कि ज्यादा अमीर जो है वो यूएस में, लेकिन नंबर के हिसाब से चाइना में लोग ज्यादा अमीर, नंबर ऑफ अमीर ज्यादा है, ठीक है। ब्राइबरी इंडेक्स, ये जो घूसखोरी है इसमें भारत का रैंक क्या है? नहीं, यूएसए, कुछ कुछ बच्चे चाइना से ही बता रहे हैं, ठीक है।
तो इसमें भारत का रैंक आज क्यों कम लोग आए हुए हैं, बाकी कहाँ गए सब? एट्टी सेकेंड, भारत का रैंक एट्टी सेकेंड है। पॉड होटल, ये कैप्सूल जैसा रहता है पॉड होटल, ठीक है। तो जो आप रेलवे स्टेशन पे रुकते हैं, आपको अच्छा नहीं लगता है वहाँ का होटल, तो वहाँ पे पॉड होटल शुरू किया गया है पहली बार। कहाँ पे शुरू हुआ है ये? पठानकोट, जम जम्मू तवी, जम्मू जब वैष्णो देवी कटरा जाते हैं, चंडीगढ़, मुंबई, तो ये मुंबई में शुरू हुआ है पॉड होटल। क्लियर है? चलें next, world's most downloaded app. अगर पूछा जाएगा कि दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कौन सा ऐप डाउनलोड होता है, अड्डा 24/7 का ऐप। जिनको सरकारी नौकरी चाहिए उनके बीच सबसे बड़ा ऐप यही इंस्टॉल होता है, अड्डा 24/7, ठीक है। तो आप लोग भी इंस्टॉल कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो ये टिकटॉक है, ठीक है, उसमें इंस्टा है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है। मैंने आज तक क्या क्या नहीं डाउनलोड किया मैं बताती हूँ। टिकटॉक मैंने नहीं डाउनलोड किया है कभी, इंस्टा कभी नहीं किया है, ठीक है। फेसबुक एक टाइम था स्कूल में जब अकाउंट था और जब भी था वो वही जो वेबसाइट है उसी से था, तो डाउनलोड तो नहीं किया है। व्हाट्सएप तो मजबूरी है, टेलीग्राम आप लोग के कारण मजबूरी है, स्नैपचैट, जूम करना पड़ता है काम के लिए, स्नैपचैट नहीं, मैसेंजर तो पता नहीं क्या है, कैपकट तो हम पहली बार सुन ही रहे हैं, और स्पॉटिफाई हम यूट्यूब से ही गाना सुनते हैं। तो आप लोग भी कौन सा किए हैं कौन सा नहीं किए बताइएगा ज़रूर हमको कमेंट सेक्शन में। हाँ, कौन सा फेवरेट है वो भी बता दीजिएगा। अच्छा, ओके ओके, तो अगर हम बता दिए अपना ये तो I am really sorry अगर आपको लग रहा है कि हमको नहीं बताना चाहिए था, ठीक है। तो which country has launch a five year plan to become a global robotics hub? हाँ ठीक है, तो ये कौन सा कंट्री है? ये कंट्री है चाइना, ये कंट्री है चाइना जिसने इसको किया है। ओके, हाँ, हम नहीं मिलेंगे तुमको किसी भी सोशल मीडिया पे, बाकी आप लोग टेलीग्राम पे बात कर सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, नरेंद्र मोदी मार्ग, ये एक रोड है, ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? सिक्किम, मणिपुर, उत्तर प्रदेश या हरियाणा? ओके, तो ये है सिक्किम। सिक्किम में इनॉग्रेट हुआ है नरेंद्र मोदी मार्ग, और आपको याद होगा कि ये किसी और के नाम पे था और फिर इसका नाम बदलकर मोदी मार्ग रख दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर आपसे पूछा जाए world CEO winner of the year, तो जितने भी सीईओ हैं उनमें से बेस्ट सीईओ ढूंढा गया है और बोला गया है कि ये world CEO winner of the year बन गए हैं। तो इनका नाम है, इनका नाम है किशोर यदम। किशोर यदम, काफी बार हम लोगों ने इसको भी डिस्कस किया है। अगला क्वेश्चन है साहित्य एकेडमी अवार्ड साहित्य एकेडमी अवार्ड 2021 का इंग्लिश लैंग्वेज में किसको मिला है? नमिता गोखले 2021, हम बिल्कुल जवाहरलाल नेहरू जी के नाम पे था, तो ये नमिता गोखले जी को मिला है 2021 Sahitya Akademi award. Next question, Aamir Subhani has been appointed as the new chief secretary of which state? तो ये कहाँ के चीफ सेक्रेटरी बन गए हैं? चीफ सेक्रेटरी आपको पता है कि प्रशासन में, एडमिनिस्ट्रेशन में सबसे बड़ा पोस्ट होता है। आईएएस लेवल के ऑफिसर चीफ सेक्रेटरी बनते हैं और इंडिया लेवल पे कैबिनेट सेक्रेटरी जो हैं, जैसे आप सुनते होंगे finance secretary, foreign secretary, defence secretary, ये होते हैं। तो अमीर सुबानी जो है वो बिहार के चीफ सेक्रेटरी बन गए हैं। अगला सवाल है, सशस्त्र सीमा बल SSB, director general of Sashastra Seema Bal कौन बन गए हैं? एडिशनल चार्ज इनको मिला है। इनका नाम है संजय अरोड़ा। काफी बार ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया है। बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट गाइस। थोड़ा सा और इसको लाइक करें, शेयर करें, सेशन को बताएं बहुत लोगों के बीच कि बहुत सारे पुराने करंट अफेयर्स और अभी हिस्ट्री के भी क्वेश्चंस बाकी हैं। ठीक है, दुर्गा दुर्गा शंकर मिश्रा ये बन गए हैं कहाँ के? ये उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी बन गए। इसको थोड़ा जल्दी बताएं क्योंकि हमको लगा आपको याद होगा नहीं होगा। देखिए, न्यू डेवलपमेंट बैंक का fourth new member, fourth new member क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि बांग्लादेश, उरुग्वे और यूएई पहले से है, नया जो है वो इजिप्ट बना है। ठीक है, नया जो है वो इजिप्ट बन गया है। वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन कहाँ पे खोला गया है? सबसे लंबा, क्या ये शंघाई है, बीजिंग है, टोक्यो है या हिरोशिमा है? You you define your life, don't let other people write your script. ये कंप्यूटर जी कह रहे हैं, बड़ा अच्छा बात कह रहे हैं, वेरी गुड। ठीक है, तो ये है शंघाई। शंघाई में सबसे लंबा मेट्रो लाइन बन चुका है। Next question, India won how many medals in Asia rowing championship? तो ये जो नाव चलाया जाता है, तुम भी गलत बता रहे हो, न्यू डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स का बैंक है, कितने बार बताए है ना, तो ठीक है। अब आप देखें यहाँ पे एशियन रोइंग चैंपियनशिप, नाव चलाने में, नाव चक्का चक्का चप्पा चले, चप्पा चप्पा चले किसमें था, एक तो गाना भी हम कंफ्यूज कर जाते हैं। ठीक है, तो ये छह मेडल है, टोटल सिक्स मेडल मिला है। फिर आप बताएंगे कि कौन सा स्टेट, कौन सा state has topped the list of most beneficiary under the Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana. ठीक है, तो आत्मनिर्भर में महाराष्ट्र ने सबसे टॉप किया है। अगला सवाल है FIDE world championship 2021 किसने जीता है?
ये बेसिकली चेस का है। तो आप जानते हैं मैग्नस कार्लसन ने जीता है और ये जो प्रज्ञानंद थे उन्होंने मैग्नस कार्लसन को हरा दिया था, इसीलिए वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे। कौन सा state five drone school will be opened, कहाँ पे पांच ड्रोन स्कूल खोला जाएगा, इसको भी हम लोगों ने डिस्कस किया है, ठीक है। हाँ ठीक, तो लेट आप लोग आते हैं, टाइम पे आइए। मध्य प्रदेश काफी बार डिस्कस किया है, मध्य प्रदेश में पांच ड्रोन स्कूल खोला जाएगा। अगला सवाल है कि doctor Ida S Scudder oration award किसको मिला है, ठीक है। तो ये अवार्ड, ओरेशन अवार्ड, यानी बोलने में बड़ा अच्छा बोल रहे हैं, ठीक। तो ये अजीम प्रेमजी है, अजीम प्रेमजी विप्रो के सीईओ मतलब शुरू किए थे, अजीम प्रेमजी ने विप्रो को शुरू किया था, ये आपको पता ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है आपसे? अगला सवाल आप देख सकते हैं कि who has launched Delhi police e learning platform Unnati. तो दिल्ली पुलिस जो है उनका ये ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है उन्नति, ये किसने लॉन्च किया है? राकेश अस्थाना ने इसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है बी एच यू, ठीक है, भू मतलब कि जमीन, परीक्षक डिवाइस, तो उनको ये सर्वे करेंगे, असेस करेंगे प्रॉपर से और सॉइल का हेल्थ चेक किया जाएगा 90 सेकेंड में। कौन सा आईआईटी कानपुर है ये, आईआईटी कानपुर ने इसको शुरू किया है। अगला सवाल है कि person of the year award 2021 by Times magazine, Times magazine द्वारा person of the year award कौन है? तो ये है एलॉन मस्क। एलॉन मस्क जो है टाइम्स मैगजीन द्वारा person of the year award है, इनको मिला है। नेक्स्ट सवाल, दिल्ली की योगशाला, दिल्ली की योगशाला ये किसने शुरू किया है इस प्रोग्राम को? तो आप देख सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। हाँ, तो अमित शाह हैं, अनिल अनिल बैजल हैं, अरविंद केजरीवाल हैं, या इनमें से कोई नहीं है। ये दिल्ली की योगशाला शुरू किया गया है, ऑब्वियस बात है, अरविंद केजरीवाल द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है children's film festival, children film society of the India, ठीक है, तो इंडिया का जो फिल्म सोसाइटी है उनके सीईओ कौन है? यस गाइज, पूजा, उपासना, बढ़िया आंसर आप लोग दे रहे हैं। मधुमिता, तरंग, और थोड़ा स्पीड बढ़ा लें आप लोग आंसर का। ये रविंद्र भाकर हैं, रविंद्र भाकर को मिल गया है, ये बन गए CEO of children's film society of India. Next, अब देखिए कुछ क्वेश्चंस हम लोग बहुत जनरल क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे हिस्ट्री के, ताकि जब आपका वन लाइनर और स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आए तो आपको कंफ्यूजन ना हो। तो गुरु नानक जी जो हैं, फर्स्ट गुरु ऑफ सिख, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो आप जानते हैं कि इनका जन्म जो है वो तलवंडी में हुआ था। तलवंडी अब के पाकिस्तान में है। 1469 में इनका जन्म हुआ था। अब ये लाहौर के पास पड़ता है, है ना, और पेरेंट्स का नाम आप ये देख सकते हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट सवाल है कि गुरु गोविंद सिंह जो हैं वो किनके बेटे थे? गुरु गोविंद सिंह जिनका जन्म पटना साहिब में हुआ था, हाँ दसवें गुरु, इनके बाद कोई और गुरु नहीं बने। बढ़िया, तो ये है तेज बहादुर के बेटे थे, ये नाइन्थ गुरु थे तेज बहादुर जी, और इनके बेटे थे गुरु गोविंद सिंह। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि बंदा बहादुर, ये क्वेश्चन आया है, ठीक है, अभी एनएचपीसी के एग्जाम में भी आया है। ये एक सिख लीडर थे और who led a revolt against the Mughals, इन्होंने मुगल के खिलाफ जंग छेड़ी और उसके बाद after the assassination of Guru Gobind Singh, Guru Gobind Singh के मरने के बाद who captured and executed him during the reign of, ये सब कब हो रहा था? तो ये सब जो है ये फारूक सियार के टाइम हुआ था, ठीक है। फारूक सियार के टाइम इनको कैप्चर किया गया था और एग्जीक्यूट किया गया था। और कॉन्टेम्प्ररी अगर आपसे पूछा जाए तो आपको पता है कि किसके कॉन्टेम्प्ररी थे गुरु गोविंद सिंह, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए, औरंगजेब थे या बहादुर शाह थे? हम्म ठीक है, और सोचो, अच्छे से सोचो, मजा बहुत आ रहा है आज, क्वेश्चन बड़े अच्छे लग रहे हैं। अच्छा, ज्यादा फास्ट ही हो रहा है, ज्यादा फास्ट नहीं है, और आप लोग थोड़ा और इसको मतलब क्वेश्चन देखते ही यार याद आ जाना चाहिए, इतने बार हम लोग डिस्कस कर दिए हैं, ऑप्शन पढ़ना पड़ता है क्या? Guru Gobind Singh has sent Banda Bahadur to Punjab, क्यों गुरु गोविंद सिंह ने बंदा बहादुर को पंजाब क्यों भेजा था? ये आप बताएं कमेंट सेक्शन में, क्या लगता है, पढ़ो इसको आराम से। पूछा जा रहा है to propagate the Sikh religion, ताकि सिख रिलीजन को बढ़ावा दिया जा सके, to show off his strength and valour, ठीक है, तो अपना एनर्जी दिखाने के लिए। अब देखिए स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आया तो भागना शुरू, ये यही चीज गुस्सा आता है आप लोग पे। To crush the enemies of Khalsa या to establish a Sikh empire, तो खालसा पंथ के जो एनिमी हैं उनको क्रश करने के लिए इनको भेजा गया था, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए आता है क्वेश्चन गाइस, प्लीज थोड़ा सा कंसंट्रेशन, और बहुत सिंपल स्टेटमेंट्स हैं, आराम से पढ़ के बता दोगे। दस बच्चे तो ऐसे ही भाग गए, वहीं पे वहां से भी भाग जाना, पढ़ बनाना क्वेश्चन, और CDS में जैसे देखोगे कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, बंद करके भाग जाना एकदम रन, ठीक है। हम्म अच्छा, एक चीज बड़ा न्यूज में आता है, जैसे बीटीएस वगैरह आप सुनते होंगे गाना वाना, ठीक है, तो साउथ कोरिया है ना, साउथ कोरिया का ब्यूटी प्रोडक्ट बीटीएस, ये सब आप लोग देखे होंगे, तो ये किस कैटेगरी में आता है ये पता है? सॉफ्ट पावर है उसका।
अभी तुमको सबको आजकल का जो बच्चा सब है बीटीएस का फैन होता है, तो ठीक है, तो इनको पता है कि साउथ कोरिया का है। उसके बाद कुछ कुछ छोटे छोटे चीज़ें इनको पता है, अरे ये तो साउथ कोरिया से आया। तो हम एक चीज़ देख रहे हैं कि अब जो नया जनरेशन है ना, अब जैसे अगर आप लोग अपने पापा से बात कीजिएगा तो वो बोलेंगे कि हम लोग के टाइम में ज़्यादातर चीज़ जो है जापान से आता था, हम लोग के टाइम में चाइना, यूएस ये सब सुने, लेकिन अब तुम्हारा बच्चा पोता जो भी होगा तो वो लोग साउथ कोरिया की तरफ इंक्लिनेशन हम ज़्यादा देख रहे हैं, ऐसा हमको लगता है। नहीं, किताब में भी पढ़ते हैं, एडिटोरियल से भी लगता है, ठीक है। तो in the service of God, in the service of God according to Guru Nanak salvation. हाँ, और एक हिंदी के ज्ञाता है हमारे पास, ठीक है, उनसे मिलवाएंगे आपको किसी दिन। Who succeeded Guru Nanak? Guru Nanak ji के बाद कौन आया है? बीटीएस आर्मी क्यों नहीं बुलाते हैं? ये क्या है BTS? No ma'am, we are not interested, no fan, okay ठीक है। हम वो नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं कि अब एडिटोरियल में अगर ये सब चीज़ें लिखी जा रही हैं तो कहीं तो होगा ना बातें, ठीक है। तो ये गुरु अंगद हैं, ठीक है, और ये हैं, ये गुरु नानक जी के बाद थे, तो आप ये इनके बारे में देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है सिख गुरु जिन्होंने Amritsar laid the foundation of Amritsar, Amritsar का फाउंडेशन किन्होंने शुरू किया था? अमृतसर आप जानते हैं कि रिलीजियस कैपिटल था किसका? रंजीत सिंह जी का, और उनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल था वो लाहौर था। तो आप आप बताएं, ये सिख गुरु हैं रामदास, रामदास जी ने अमृतसर का शिलान्यास रखा था, अमृतसर को शुरू किया था, ठीक है। मिस्टर बत्रा, अरविंद, शहदाब, तरंग, उज्जवल, चंद्रवीर, आप लोग आंसर दीजिए, ठीक है। अब देखिए, Akbar granted the present site of Amritsar to which Sikh Guru? Akbar जो हैं उन्होंने अमृतसर का बहुत बड़ा एरिया किस सिख गुरु को दिया था? तो अमरदास जी को दिया था, ठीक है, अमरदास जी, जी, जी को दिया था। The famous Sikh leader Banda Bahadur who captured and executed during the reign of, देखिए बार बार ये सवाल आ रहा है, तो फारूक शियार याद रखिएगा, फारूक शियार ने बंदा बहादुर को पकड़ा था। और आप लोग जैसे बहादुर शाह वन सोच रहे हैं तो नहीं, उनके बाद आए थे फारूक शियार, उन्होंने पकड़ा था बंदा बहादुर को, ठीक है। Next, Zafarnama, Zafarnama was letter written to a Mughal empire, एक मुगल अंपायर को लेटर लिखा गया था किस सिख गुरु द्वारा? तो ये आप बताएंगे, जफरनामा ये लिखा गया था गोविंद सिंह द्वारा। हाँ, औरंगजेब को ये लेटर लिखा गया था गोविंद सिंह द्वारा, गुरु गोविंद सिंह दसवें गुरु, ठीक है, इनको सत्र सत्र प्रणाम। अब अगला क्वेश्चन आप पढ़ेंगे बाबर के बारे में। बाबर आप जानते हैं कि पानी पिया, खाना खाया, चांद देखा और घर चला गया, फिर मर गया, ठीक है। इनके बारे में आप इतनी चीज़ें जानते हैं, लेकिन जन्म कब हुआ ये बता दीजिए। तो 1483 14 फरवरी, आप लोगों को डेट तो अब हमेशा के लिए याद हो ही जाएगा। तो उसी दिन इनका जन्म हुआ था। Babur came to India originally from, Babur India कहाँ से आए थे, ठीक है, ये आप बताएं कमेंट सेक्शन में कि कहाँ से आए थे बाबर इंडिया। बहुत हार के आए थे बाबर, फरगन्ना से आए थे बाबर इंडिया, फरगन्ना से आए थे हार के। मैम टाइम पास, अच्छा नहीं नहीं, यहाँ पे बिल्कुल नहीं हो रहा है शिवम सिंह जी, बहुत ज़्यादा पढ़ाई हो रहा है और शायद ही आपको एक घंटे में इतने सारे क्वेश्चंस कहीं और से मिलेंगे, तो आप जो है ना डरिए और ना हमको डराइए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे फरगन्ना इसका आंसर हो जाएगा, यस। तो अब आप बता सकते हैं कि बाबर 1526, अच्छा तुमको लगा कि पानी पिया खाना खाया हम ऐसे ही बोल रहे हैं, अरे यार बहुत भोले हो यार तुम लोग। ये पानीपत का युद्ध है, ये खानवा का युद्ध है, ये चंदेरी का युद्ध है, ये घाघरा का युद्ध है और फिर मर गए, मतलब ये टाइम पास नहीं था गाइस, कम ऑन, इतने बड़े तो हो ही गए हो कि इतना तो बता ही दोगे, तो नर्सरी से पढ़ रहे हैं, ठीक। उसके बाद आप देखिए बाबर 1526 से लेके बाबर 1530 कहाँ का रूलर था, रूलर थे ये, तो ऑब्वियस बात है मुगल के रूलर थे, इसमें तो बच्चा वाला सवाल है। Babur was succeeded to the throne, Babur के बाद कौन आए थे थ्रोन पे, तो इनका नाम था हुमायूं, हुमायूं, ठीक है। अच्छा तुमको लगा कि हम ऐसे ही बोल रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, बस समझो भावनाओं को और फिर क्वेश्चन बना दो, बन जाएगा। इसको पढ़िए। The Mughal leader Babur originally invaded South India, northern India, southern India लिखा रहता है तो क्या बोलते हैं, गलत स्टेटमेंट है, ठीक है, समझ गए। To create a Shiite Muslim state, क्या है बाबर यहाँ पे मुस्लिम स्टेट बनाने आए थे? Because he was unable to achieve his ambitious goal in Central Asia, क्या वो सेंट्रल एशिया में बहुत हार रहे थे और इस कारण से उनको इंडिया आना पड़ा? To control the trade route in South East Asia, क्या इनको साउथ ईस्ट एशिया से कोई लेना देना था? To defeat his long lasting enemy the Sultan of Delhi, ऐसा कुछ नहीं था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सेंट्रल एशिया में हार चुके थे, हर जगह से थक गए थे और मार मार के इनको भगा दिया गया था, तो इसीलिए इनको इंडिया आना पड़ा। Akbar was enthroned in a garden at, Akbar जो है इनको राजा, इनका राज्य अभिषेक कहाँ पे हुआ था? तो कलानौर में इनका राज्य अभिषेक हुआ था, इस बात को याद रखिएगा। और हाँ, कलंदर जो है, कलंदर की उपाधि भी बाबर को मिली थी, ये आप याद रखेंगे। The only Hindu courtier of Akbar, Akbar के हिंदू कोर्टियर में, मतलब इनके जो दरबार में कौन से हिंदू थे जिन्होंने दिल दिन ए इलाही को एक्सेप्ट किया था? दिन ए इलाही एक रिलीजन था जिनमें अकबर ने सबसे पहले इसको बनाया, एक्सेप्ट किया, और उसके बाद सेकंड में बीरबल ने इनको एक्सेप्ट किया, दिन ए इलाही को। अगला क्वेश्चन है, रामायण पर्शियन में ट्रांसलेट हुआ था, was translated into Persian at Akbar's court. Akbar के दरबार में रामायण को ट्रांसलेट किया गया था, आप बताइए किसके द्वारा? तो ये हुआ था बदाउन, बदा, हम बार बार इनका नाम ऐसे बोलते हैं, बदायूनी द्वारा इनको ट्रांसलेट किया गया था। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि नौ रत्न जो थे अकबर के, अच्छा किस हिंदू राजा के भी नौ रत्न थे? तो चंद्रगुप्त के बेटे समुद्रगुप्त के बेटे चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको विक्रम उपा, विक्रमादित्य की उपाधि भी मिली थी, उनके दरबार में भी नौ रत्न थे। ठीक है, चले तो अब अकबर के दरबार में नौ रत्न थे और हिंदी के बहुत ही बड़े ज्ञाता किनको माना जाता था? तो ये एक्चुअली पता है कौन थे? बहरम खान के बेटे थे अब्दुल रहीम खाने खाना। इनको माना जाता था कि ये हिंदी के बहुत, हाँ, बदायूनी, ठीक है, हम नहीं पढ़ पाएंगे, हमको पता है मेरा कुछ कुछ जगह प्रोनाउंसिएशन बहुत खराब है, आप लोग मजाक भी उड़ाते हैं, पर ठीक है, जो है सो है। तो ये इनको माना जाता था, याद रखेंगे। फिर सेकंड कैपिटल ऑफ अकबर, ये बताएं कि अकबर ने अपना सेकंड राजधानी कहाँ को चुना था? तो ये जो है इसका जगह है फतेहपुर सिकरी। फतेहपुर सिकरी जो है सेकंड कैपिटल ऑफ अकबर थे, अकबर था। अब ब्रह्मो समाज के बारे में कुछ लाइनें हैं, आप इसको पढ़िए। ब्रह्मो समाज आप जानते हैं, पीछे राजा राम मोहन रॉय का बहुत बड़ा हाथ है। Purify Hinduism and to preach monotheism. देखिए, एक थॉट ये है कि हम अपने रिलीजन में चेंजेस लाएं, उसको बेटर बनाएं, और एक थॉट ये है कि हमारा रिलीजन पहले से बहुत अच्छा है, हम उसको समझें और वापस बैक टू वेदास जाएं। तो ये जो पुराने वापस जाने वाले बैक टू वेदास वाले हैं, ये हैं दयानंद सरस्वती, और जो नया मॉडर्नाइजेशन है ये है राजा राम मोहन रॉय। इस बात को याद रखेंगे, रिफॉर्मर और रेवोल्यूशनरी, रेवोल्यूशनरीज, <laughs> इसको ध्यान रखेंगे। ठीक है, चले तो यहाँ पे दोनों ही आंसर हो जाएगा कि एक तो मूर्ति पूजा को लेकर हमेशा से विवाद रहा है, और दूसरा कि हम लोग जो है मोनोथेइज्म यानी कि एक भगवान को माने। नेक्स्ट सवाल है कि महर्षि दयानंद सरस्वती ये एक हिंदू रिलीजियस स्कॉलर थे, रिफॉर्मर थे। रिफॉर्मर क्यों बोल रहे हैं हम, रेवोल्यूशनरीज नहीं थे, रिफॉर्मर क्योंकि इनको पता है कि हम लोग अच्छे हैं, बस उस बात को ध्यान रखना है और आगे अच्छा बढ़ाना है। तो इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट सवाल क्या है, नेक्स्ट सवाल आपसे ये पूछा जा रहा है, देखिए इसको पढ़िए आराम से और आंसर बताएं। थोड़ा सा बड़ा सवाल है ये। स्टेटमेंट वन, पहले राजा राममोहन रॉय ने, ऐसा उल्टा घूम गया, ठीक है। राजा राम मोहन रॉय ने कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी की शुरुआत की। सोशल सर्विस लीग को महादेव गोविंद रानाडे ने शुरू किया और डेक्कन, ये एक ही में आपको बहुत सारा चीज मिल गया है, देखिए ध्यान से इसको, ठीक है। और डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा बनी। Annie Besant started the Hindu Central Hindu School. तो इसमें से देखिए फर्स्ट और वन और फोर सही है, ठीक है। अब आप हमको बताइएगा कि सोशल सर्विस लीग किसने शुरू किया है और महादेव गोविंद रानाडे जो हैं इन्होंने क्या स्टार्ट किया है। डेक्कन सोसाइटी एजुकेशन सोसाइटी पढ़ाए पढ़ा चुके हैं, ये किसने शुरू किया है। और जे के जी जी के जी जो कि गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु, इन्होंने क्या शुरू किया है। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके हम डाल रहे हैं होमवर्क में, ठीक है। इसको बताइएगा, जरूर बताइएगा प्लीज, थोड़ा सा रिसर्च करके आप इसका आंसर्स बताइएगा। फिर देखिए देवदासी किधर था, तो मंदिर में भगवान को ही समर्पित हो जाना देवदासी प्रथा है और ये साउथ इंडिया के मंदिरों मंदिर में होता है। स्वामी दयानंद जी ने किसको ट्रांसलेट किया है हिंदी में, तो जो हमारे ऋग्वेद और यजुर्वेद हैं, दयानंद जी ने यजुर्वेद, ऋग्वेद और यजुर्वेद, यजुर्वेद में कर्मकांड है, अथर्ववेद में काला जादू है और श्यामवेद में संगीत का ज्ञान है। तो इन दोनों को इन्होंने कन्वर्ट किया था हिंदी में। अब है हेनरी विवेयन डिरोजियो के बारे में। हाँ बिल्कुल, डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी गोपाल कृष्ण गोखले का है। अच्छा उल्टा लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखिए ये क्या एंग्लो इंडियन थे, कलकत्ता में पढ़ाते थे, ठीक है। तो क्या ये बात सही है? He was called the first nationalist poet of modern India. क्या ये कविता लिखते थे? He taught at Hindu college, ये हिंदू कॉलेज कलकत्ता वाला है, ठीक है। तो सब कुछ सही है। बहुत कम एज में इनका निधन हो गया था और ये इंडिया के लिए रेडिकलिज्म यानी बच्चों को तैयार कर रहे थे कि वो इंडिया के लिए कुछ करे, ठीक है। चले, सोशल सर्विस लीग की स्थापना नारायण महलराव जोशी ने द्वारा की गई है और गोविंद रानाडे के द्वारा महाराष्ट्र में धार्मिक सुधार के लिए किया गया है काम, बिल्कुल। और गोविंद रानाडे खुद शादी किए थे एक वीडो से, पता है उस समय जब ये टैबू था। नेक्स्ट यार हेनरी विवियन डिरोजियो के बारे में तुमको नहीं पता है, कलकत्ता में पढ़ाते थे, ठीक है, बिल्कुल तेईस साल में, बहुत कम एज में प्रोफेसर भी बने और निधन भी हो गया। फिर देखिए रामकृष्ण परमहंस के बारे में ये सवाल है, तो दो क्वेश्चन है जो हम आपको होमवर्क में दे रहे हैं। बाकी आपको पता ही है कि बैचेस सारी शुरू हो चुकी हैं, तो आप लोग जल्दी से बैचेस में इनरोल हो जाएं। एक और बार हम दिखा देते हैं इफ़ आई कैन, ठीक है।
हाँ एक सेकेंड। तो बैचेस सारी शुरू हो चुकी हैं, आप लोग बैचेस में इनरोल हो जाएं। एफकैट का बैच शुरू हो गया है, C A P F, C A P F में काफ़ी मेहनत किया जा रहा है, आपको पता है वो on a certain level CDS से भी ज़्यादा टफ है। और टेस्ट सीरीज़ अगर आपने अभी तक नहीं लिया है तो आपको कोड यूज़ करना है Y332S और टेस्ट सीरीज़ ले लेना है, ठीक है। ये देखिए आपका 77% डिस्काउंट Y332 code use करने पे। फिर नेक्स्ट आप देख सकते हैं अटैक। अटैक बहुत ज़्यादा डायनेमिक कोर्स है CAPF के लिए, सिर्फ 2069 रुपीज़ में मिलेगा, लेकिन कोड यूज़ करना पड़ेगा Y332 कोड है। एफ कैट फोर्थ ऑफ अप्रैल से शुरू हो चुका है, मिशन CISF शुरू है, अभी इसका एक और बैच आ जाएगा, इसमें एनरोल हो जाइए, आपको पुराने क्लासेस भी मिल जाएंगे। सब चीज़ एक जगह चाहिए तो Defence Ka MAHA Pack है, इसी को ले लो। इसी में CISF है, एफ कैट है, CAPF है, आने वाला CDS है। और अगर आपको SSB का तैयारी करना है तो वो और कोई नहीं कराएगा, पर कर्नल सिरोही सर ही करवाएंगे। और इंजीनियरिंग के महापैक के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स है, और MP सब इंजीनियर्स का बैच भी शुरू हो चुका है। ये एक्चुअली शुरू होगा 11 तारीख से। SSC JE में भी आप इनरोल हो सकते हैं, वहाँ पे सारा वो हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अच्छा मैम, टेक्निकल और नॉन टेक में तो मेरे को कितना टाइम चाहिए? देखो जब भी एग्जाम है 100 दिन पहले पढ़ना शुरू कर देना चाहिए एटलीस्ट। कीर्ति का स्पेलिंग गलत है, KIRTI है, ठीक है। सर्च करने के लिए आप ये करेंगे, ठीक है। चलें, so thank you for the session guys, hopefully आपको सेशन पसंद आया होगा। और कोई भी डिमांड है तो आप बता दें कमेंट सेक्शन में। हाँ, कुछ मैथ्स भी आता है CAPF में। Thank you for the session. CAPF में आपको DSP लेवल की नौकरी लगती है, ठीक है। यस।